बच्चों, इसके पहले वाले भाग में मैं आपके लिए लेकर आया प्रथम अध्याय, जिसमें हमने देखा कि सौर मंडल में पृथ्वी की स्थिति किस प्रकार से है। अब इसके दूसरे भाग अर्थात अध्याय दो में मैं आपसे बात करूंगा कि पृथ्वी का एक लघु प्रतिरूप जिसको ग्लोब के नाम से भी जाना जाता है और उस पर किस प्रकार से अक्षांश और देशांतर रेखाओं का एक ग्रिड नुमा जाल बिछा हुआ है। तो बच्चों शुरू करते हैं अध्याय दो, ग्लोब, अक्षांश और देशांतर। इसमें प्रथम भाग में मैं आपसे बात करूंगा अक्षांश के बारे में और वहीं इसके दूसरे भाग में बात करेंगे हम देशांतर और देशांतरों से किस प्रकार से समय का निर्धारण होता है। तो शुरू करते हैं बच्चों अक्षांश। अक्षांश को शुरू करने से पहले बच्चों मैं आपसे एक बात करूंगा कि किसी भी नक्शे में या ग्लोब में या मानचित्र में हमें सर्वप्रथम दिशाओं का ज्ञान होना जरूरी है। तो दिशाओं के ज्ञान के लिए बच्चों हम देखेंगे कि जो नक्शे में सबसे ऊपर की ओर दिशा होती है उसको उत्तरी दिशा के नाम से निरूपित किया जाता है और उत्तरी दिशा का हमें ज्ञान होने के बाद में अन्य जो तीन दिशाएं हैं उनको हम निर्धारित कर सकते हैं कि उत्तर के ठीक विपरीत में दक्षिण, इधर अपना पश्चिम और इधर अपना पूर्व। तो सर्वप्रथम किसी भी ग्लोब या मानचित्र के बारे में बात करते हैं तो हमें दिशाओं का ज्ञान होना अति आवश्यक है। यहाँ पे एक बात और बच्चों ध्यान रखना कि जो पृथ्वी है अपनी वो पश्चिम से पूर्व की ओर अपनी अक्ष पर घूर्णन करती है। यहाँ पर पृथ्वी की दिशा को ध्यान रखना बच्चों कि पृथ्वी जो एक काल्पनिक अक्ष के सहारे घूर्णन कर रही है अपनी दिशा के ऊपर, वो पश्चिम से पूर्व की दिशा में करती है। अब बात करते हैं बच्चों कि ग्लोब और उसको किस प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है। तो देखते हैं बच्चों कि पृथ्वी का एक लघु प्रतिरूप, कैसा प्रतिरूप बच्चों? लघु प्रतिरूप, और जिस पर पृथ्वी के विभिन्न भौतिक और राजनीतिक प्रतिरूपों को दर्शाया गया हो, क्या कहलाएगा? ग्लोब कहलाएगा। अर्थात ग्लोब क्या है बच्चों कि पृथ्वी का एक लघु प्रतिरूप है और जिसके ऊपर विभिन्न प्रकार की विशेषताओं जिसमें भौतिक और राजनीतिक विशेष रूप से होती है उनको दर्शाया जाता है, वो क्या कहलाएगा? ग्लोब कहलाएगा। अब ग्लोब के अलावा पृथ्वी का एक अक्ष होता है, ये अक्ष पूर्ण रूप से काल्पनिक होता है और इस अक्ष के सहारे ही पृथ्वी घूर्णन करती है और ये अक्ष जिन दो बिंदुओं से निकलता है वो ऊपर वाला बिंदु कहलाएगा उत्तरी ध्रुव और नीचे वाला बिंदु कहलाएगा बच्चों अपना दक्षिणी ध्रुव। तो दक्षिणी ध्रुव और उत्तरी ध्रुव को मिलाने वाली पृथ्वी के गर्भ से खींची गई रेखा जो काल्पनिक होती है वो क्या कहलाती है? ग्लोब कहलाती है। इसके बारे में देखते हैं बच्चों कि एक सुई जो ग्लोब में झुकी हुई अवस्था में रहती है ग्लोब की अक्ष कहलाती है और यह पूर्ण रूप से बच्चों क्या होती है? काल्पनिक होती है। यहाँ पे ध्यान रखना बच्चों कि हमने अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से इसको माना है, हकीकत में या वास्तविकता में इस प्रकार की कोई भी अक्ष या सुई ग्लोब की या पृथ्वी के अंदर नहीं है। ये पूर्ण रूप से क्या है? काल्पनिक है। और जिन दो बिंदुओं से होकर ये गुजरती है वो बिंदु हमने बात की कि पहला बिंदु है अपना उत्तरी ध्रुव और दूसरा बिंदु है जो दक्षिण में स्थित है वो अपना कौन सा है, दक्षिणी ध्रुव। और इस अक्ष के सहारे ग्लोब को पृथ्वी की तरह पश्चिम से पूर्व में घुमाया जा सकता है। अभी मैंने आपसे बात की कि पृथ्वी अपनी अक्ष पर किस दिशा में घूर्णन करती है, तो बच्चों पश्चिम से पूर्व। और इस अक्ष के सहारे ही इस पृथ्वी को पश्चिम से पूर्व ग्लोब के अंदर भी हम इस प्रकार से घुमा सकते हैं। ये अपना हो जाएगा पश्चिम और ये हो जाएगा अपना पूर्व। तो पृथ्वी अपनी अक्ष पर पश्चिम से पूर्व घूर्णन करती है, ठीक इसी प्रकार से ग्लोब को भी पश्चिम से पूर्व में घुमाया जा सकता है। अब बच्चों बात करें कि इस अक्ष जो काल्पनिक है, इसके अलावा एक काल्पनिक वृत्त और है जो पृथ्वी को दो भागों में, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिण गोलार्ध में विभाजित करता है, वो क्या है? तो उस वृत्त का नाम है बच्चों विषुवत वृत्त। देखिए बच्चों, अक्ष की तरह यह भी एक काल्पनिक रेखा या वृत्त होता है जो पृथ्वी को दो समान भागों में, अर्थात उत्तरी भाग उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी भाग दक्षिणी गोलार्ध। बच्चों यदि आपसे पूछा जाए कि विषुवत वृत्त के द्वारा पृथ्वी को कौन से दो भागों में विभाजित किया जाता है, तो हम लोग बताएंगे कि विषुवत वृत्त के द्वारा पृथ्वी को दो भागों में, ऊपरी भाग उत्तरी गोलार्ध, दक्षिणी भाग दक्षिणी गोलार्ध कहलाता है। उत्तरी भाग में हम बात करेंगे कि जो उत्तरी अक्षांश आएंगे वो आएंगे, और दक्षिणी भाग में बात करेंगे तो दक्षिणी अक्षांश आएंगे। ये अपना ग्लोब है बच्चों, और ग्लोब में ये जो रेखा दिख रही है आपको, ये रेखा है अपनी विषुवत वृत्त। इसके ऊपर का भाग उत्तरी गोलार्ध और नीचे का भाग क्या कहलाएगा, दक्षिणी गोलार्ध कहलाएगा। ये पृथ्वी पर विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने के लिए महत्वपूर्ण संदर्भ बिंदु का काम करता है। पृथ्वी पर कोई भी बिंदु कहां पर स्थित है उसको बताने के लिए हम सहारा लेंगे विषुवत वृत्त का। विषुवत वृत्त से कितने डिग्री उत्तर में या कितने डिग्री दक्षिण में स्थित है, इस बात से उस स्थान की स्थिति का ज्ञान हो सकता है। और विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक स्थित सभी समानांतर जो वृत्त हैं उनको अक्षांश रेखाएं या फिर समानांतर रेखाओं के नाम से भी जाना जाता है। तो बच्चों हमने बात की कि जो विषुवत वृत्त है ये अपनी पृथ्वी ग्लोब और ये विषुवत वृत्त, इससे ध्रुवों की तरफ जाएंगे बच्चों तो कुछ इस प्रकार से आपको ग्लोब पर रेखाएं खींची हुई मिलेगी। ये अपना उत्तरी ध्रुव और ठीक इसी प्रकार से दक्षिणी ध्रुव में भी इस प्रकार की रेखाएं खींची जाएगी। तो ये रेखाएं विषुवत वृत्त के समानांतर है, इसलिए इनको समानांतर रेखाएं भी बोलते हैं और इनको अक्षांश रेखाओं के नाम से भी जाना जाता है। विषुवत वृत्त का मान हमेशा और हमेशा कितना रहता है? 0 डिग्री। और 0 डिग्री से ऊपर की ओर में 90 डिग्री अक्षांश तक जाते हैं, 90 डिग्री नॉर्थ, और नीचे की ओर में भी 90 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक जाते हैं। तो इस प्रकार से यदि पूछा जाए कि कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है, तो अक्षांशों की संख्या हमारे सामने बच्चों 90 तो ये हो गई और 90 ये उत्तरी गोलार्ध की हो गई, 90 और 90 180 और एक हो गया अपना विषुवत वृत्त 0 डिग्री अक्षांश। तो कुल अक्षांश यदि पूछा जाए तो वो अपने सामने है 181। अब बच्चों यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट और है कि अक्षांश रेखाएं कितनी है, तो इसमें से बच्चों दो घटा देंगे, अक्षांश रेखाओं की बात करेंगे तो वो है अपने सामने एक सौ उन्यासी, वन सेवेंटी नाइन, क्योंकि जो उत्तरी ध्रुव है और दक्षिणी ध्रुव है ये रेखा नहीं होकर एक बिंदु नुमा स्थिति में है, इसलिए इनको रेखा नहीं माना जाता है। कुल अक्षांश पूछे 181, कुल अक्षांश रेखाएं पूछी जाए तो 179। और इस विषुवत वृत्त का मान अपने सामने कितना है बच्चों? 0 डिग्री। अब बच्चों इस बात के अलावा एक बात ये भी ध्यान रखनी है अपने को कि ये अक्षांश दिखा तो सकते हैं, लेकिन इन अक्षांशों को दिखाने के लिए साथ-साथ में उनकी दिशा बताना भी अति आवश्यक है। ये बात बच्चों ध्यान रखना। इसको एक उदाहरण के माध्यम से मैं आपको समझाता हूं कि जो महाराष्ट्र में चंद्रपुर है और ब्राजील का जो बेला होरिजोंटे है, ये दोनों ही 20 डिग्री अक्षांश पर स्थित है। इसका मतलब ये नहीं है कि बच्चों ये दोनों एक ही जगह पर स्थित है। तो इनको अलग-अलग करने के लिए बच्चों हम देखेंगे कि जो महाराष्ट्र का चंद्रपुर है ये 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। कौन से डिग्री? उत्तरी 20 डिग्री उत्तरी पर। और वहीं जो ब्राजील का जो बेला होरिजोंटे है वो अपना कौन सा है? 20 डिग्री दक्षिणी गोलार्ध, अर्थात 20 डिग्री दक्षिणी अक्षांश यानी दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। तो इसलिए अक्षांश को बताने के साथ साथ में उनकी दिशाओं को बताना अत्यधिक महत्वपूर्ण हो जाता है, नहीं तो अर्थ का अनर्थ हो सकता है। आगे बात करते हैं बच्चों कि जो विषुवत वृत्त और जो पृथ्वी की अक्ष हमने देखी उसके अलावा कितने प्रकार के जो महत्वपूर्ण और अन्य अक्षांश है उनके बारे में। तो इनके बारे में बात करते हैं। तो पहला अपना निकल कर आता है अपने सामने कर्क रेखा, दूसरा है मकर रेखा, तीसरा अपने उत्तरी ध्रुव वृत्त और चौथा है अपना महत्वपूर्ण अक्षांश दक्षिणी ध्रुव वृत्त। तो बच्चों इस डायग्राम के माध्यम से देखते हैं कि ये है अपना, जैसे इसको एक नंबर की स्थिति दे दी, इसको दो, इसको तीन और इसको चार। तो यहाँ पर लिख दूं मैं आपको कि ये है जीरो डिग्री और ये है नब्बे डिग्री नॉर्थ अर्थात उत्तरी ध्रुव, और ये है अपना नब्बे डिग्री साउथ दक्षिणी ध्रुव। ये जीरो डिग्री विषुवत रेखा विषुवत वृत्त के नाम से भी जानी जाती है। अब कर्क रेखा की बात की जाए तो कर्क रेखा अपने सामने है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी। इस रेखा के ऊपर वाला भाग उत्तरी गोलार्ध और इस रेखा के नीचे वाला भाग क्या कहलाएगा बच्चों? दक्षिणी गोलार्ध। इसके बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। तो आपको ये बता दूं कि कर्क रेखा जो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी है, अर्थात ये उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, तो इस रेखा का मान क्या है? कर्क रेखा। और उत्तरी ध्रुव वृत्त अर्थात ध्रुव कौन सा? उत्तरी, और उसके पास में एक वृत्त है, उसका मान कितना है? साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश। और ये उत्तरी गोलार्ध में है। ये तीन नंबर स्थिति, ये दो नंबर स्थिति, एक नंबर सॉरी, ये दो नंबर अपनी मकर रेखा। कौन सी रेखा? मकर रेखा। तो वही कर्क रेखा जो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश उत्तरी गोलार्ध में स्थित थी, तो वही मकर रेखा क्या रहेगी? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश अर्थात दक्षिणी गोलार्ध में रहेगी। हमने बात की उत्तरी ध्रुव वृत्त की, तो उत्तरी ध्रुव के पास में साढ़े छियासठ डिग्री अक्षांश के द्वारा बनाया गया वृत्त उत्तरी ध्रुव वृत्त उत्तरी गोलार्ध में। वहीं बात की जाए दक्षिणी ध्रुव की, ध्रुव वृत्त की, तो दक्षिणी ध्रुव के पास में साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी गोलार्ध में बनाया गया जो वृत्त है वो क्या कहलाएगा अपना? दक्षिणी ध्रुव वृत्त कहलाएगा। ये वाली स्थिति आएगी बच्चों चार नंबर पे। तो बच्चों हमने बात की कि उत्तरी गोलार्ध में साढ़े तेईस डिग्री अगर अक्षांश की बात करें तो वो कर्क रेखा, और दक्षिण में साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी गोलार्ध में बात करें तो मकर रेखा। उत्तरी गोलार्ध में साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश की बात करें तो वो अपना उत्तरी ध्रुव वृत्त, वहीं दक्षिणी गोलार्ध में साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश की बात करें तो वो अपना रहेगा दक्षिणी ध्रुव वृत्त। अब बच्चों इन अक्षांश रेखाओं और इनके अलावा सूर्य की स्थिति में परिवर्तन के कारण आपको ये बता दूं कि जो सूर्य है अपना, ये मकर रेखा, ये कर्क रेखा और ये विषुवत वृत्त जिसका मान है जीरो डिग्री। बच्चों सूर्य की स्थिति वर्ष भर कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में ही विद्यमान रहती है, कभी कर्क रेखा पे, कभी विषुवत वृत्त पे और कभी मकर रेखा पे। इसके बारे में अध्ययन करेंगे हम, इसके आगे वाले भागों में डिटेल से अध्ययन करेंगे, तब मैं आपको बताऊंगा।
यहाँ पे ये बात ध्यान रखो कि सूर्य कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में लंबवत चमकता है, वर्ष में एक बार एक समय में कहीं ना कहीं चमकेगा। तो इस लंबवत चमकने के द्वारा अलग-अलग तापमान का वितरण हो जाता है, उससे अलग-अलग तापमान के कटिबंध बन जाते हैं जिनको जोन के नाम से जाना जाता है। तो उनके बारे में देखते हैं कि पृथ्वी के ताप कटिबंध। तो बच्चों जहां पर सूर्य की किरणें लंबवत अर्थात सिर के ऊपर सूर्य सीधा चमकेगा वहां पर तापमान अधिक होगा और अधिक तापमान होगा, इसलिए उसको क्या बोलेंगे, उष्ण कटिबंध। और उष्ण कटिबंध और एक ऐसा कटिबंध आएगा जिसमें सूर्य की किरणें पहुंच नहीं पाती है तो वहां पर तापमान अत्यधिक कम होगा, तो अत्यधिक कम तापमान वाले को बोलेंगे शीत कटिबंध। ये ध्रुवों पे होता है, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव वृत्त के आसपास का क्षेत्र है। और ये होगा अपना विषुवत विषुवत वृत्त, विषुवत रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच वाला भाग। वहीं बच्चों बात की जाए इनके बीच वाला भाग, इन दोनों के बीच का भाग जहां पर तापमान ना तो अधिक रहता है और ना ही कम रहता है, मध्यम प्रकार का तापमान रहता है, तो उसको बोलेंगे शीतोष्ण कटिबंध का क्षेत्र। ये कर्क रेखा और उत्तरी ध्रुव वृत्त। अब देखिए बच्चों, इसको एक नंबर दे दूं मैं आपको, इसको दो और इसको तीन। तो बच्चों बात करें, ये अपनी पृथ्वी, ये जीरो डिग्री अक्षांश, ये साढ़े तेईस डिग्री है उत्तरी अक्षांश है, तो कौन सी रेखा होगी, कर्क रेखा। और ये साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश है, तो ये हो जाएगी अपनी मकर रेखा। अब ये वाला भाग है जो ये तो कहलाएगा अपना उष्ण कटिबंध। पूरा का पूरा ये जो भाग आपको दिख रहा है, इसमें सूर्य की किरणें बच्चों वर्ष भर लंबवत चमकने के कारण क्या कहलाएगा, उष्ण कटिबंध। अब उष्ण कटिबंध से उत्तरी ध्रुववृत्त और दक्षिणी ध्रुव वृत्त, इनके बीच का भाग बच्चों मध्यम तापमान का होता है, इसलिए इसको शीतोष्ण कटिबंध के नाम से भी जाना जाता है। इधर भी इसको क्या नाम देंगे बच्चों, शीतोष्ण कटिबंध। और शीतोष्ण कटिबंध के ऊपर का भाग जहां सूर्य की किरणें अत्यधिक मात्रा में तिरछी पड़ती है उसको बोलेंगे बच्चों शीत कटिबंध। ये ध्रुवों वाला क्षेत्र होता है, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव का क्षेत्र है। इसके बारे में भी डिटेल से बात करेंगे कि ध्रुवों पर शीत कटिबंध और ये अपना जो शीतोष्ण कटिबंध है उनके बारे में किस प्रकार से तापमान का तिरछापन है, ये आगे के अध्याय में बात करेंगे कि सूर्य की किरणें कितने डिग्री तिरछा होती है, उन सभी के बारे में बात करेंगे।
तो बच्चों, इस भाग में हमने बात की कि अक्षांश रेखाएं, पृथ्वी का ग्लोब, विषुवत वृत्त, पृथ्वी के ग्लोब का जो अक्ष है उन सभी के बारे में, और विषुवत वृत्त के अलावा कौन-कौन से जो महत्वपूर्ण और अन्य अपने अक्षांश थे उनके बारे में बात की, जिसमें कर्क रेखा, मकर रेखा, उत्तरी ध्रुववृत्त, दक्षिणी ध्रुववृत्त, ये सभी के देखे अपने। और उसके बाद में हमने देखा कि सूर्य और पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन के द्वारा जो ताप कटिबंध बनते हैं, उष्ण कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध और शीत कटिबंध, इनके बारे में हमने डिटेल से अध्ययन किया। तो बच्चों, इस भाग में हम यहाँ तक अध्ययन करेंगे और इसके आगे वाले भाग में मैं आपके लिए लेके आऊंगा इसका दूसरा भाग इसी अध्याय का, जिसमें देशांतर और देशांतरों से किस प्रकार से समय का निर्धारण होता है, उन सभी के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।